हेलो welcome you all आज है तीन अगस्त और आप सभी के लिए फिर से एक इंपॉर्टेंट वीडियो। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं टाटा मोटर शेयर्स के बारे में। तो टाटा मोटर शेयर के क्वार्टर वन के नतीजे तो आपको पता है कि कंपनी ने पोस्ट किया था 8433 करोड़ के लॉसेस। डिस्पाइट दैट आज हमारे को इसमें लगभग 8 परसेंट सा जंप देखने को मिला। तो रीजंस आपके साथ रखना चाहूँगा कि क्यों इस शेयर में आज इतनी ज़्यादा तेज़ी देखने को मिली और इसके फर्दर क्या टारगेट्स हमारे को अचीव होते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो टाटा मोटर की आगे बात करने से पहले मैं चाहूँगा आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें, वीडियो को लाइक करें क्योंकि आपके हर एक लाइक से मुझे मिलता है मोटिवेशन एंड आप कमेंट सेक्शंस में अपनी क्वेरीज भी रख सकते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको ब्रोकरेजेस के व्यूज़ दिखाना चाहूँगा। सीएलएसए का मानना है जो इनके क्वार्टर वन थे उसमें एग्रेसिव कॉस्ट रिडक्शंस देखने को मिला और वहीं ये सरप्राइज्ड है ऑन ईपीआईटीडीए जो इनके बोथ जेएलआर एंड इंडिया के बिजनेसेस से हैं। और वहीं स्टील अगर बात करें तो इनके जो कैश फ्री फ्लो था इनके पास उसमें वॉल्यूम डिक्लाइन देखने को मिला है लगभग 45 to 82 percent year on year basis पर। मैनेजमेंट का मानना यह है ये कॉन्टिन्यूस पॉजिटिव लुक है इनका TATA MOTORS के क्वार्टर टू और क्वार्टर फोर के कैश फ्री फ्लो में, जो इनको एक आगे जाके काफ़ी ज़्यादा मदद रहेगी कि अच्छा खासा कैश रहेगा इनके पास और ये इनके आगे मदद करेगी आगे ऑपरेशंस को बढ़ाने में। और वहीं ब्रोकरेजेस का अभी भी मानना है कि स्टॉक में है buy rating with the targets of 135 rupees. तो वहीं सिटी की बात करें तो सिटी का मानना है कि जो इनके क्वार्टर वन के नतीजे थे वो बेटर थे देन द म्यूटेड एक्सपेक्टेड, मतलब कि ब्रोकरेजेस ने इससे भी आ, कम इनके मतलब इससे भी बड़े बड़े लॉसेस सोचे हुए थे, पर आ, इनका मानना है कि ये बेटर देना है उस म्यूटेड से और ये भी इसमें मेंटेन कर रहे हैं buy rating with the stock with the target price of 155। The brokerages का मानना ये है कि मल्टीपल uh, जो इंप्रूवमेंट देखने को मिल रही है इनके जेएलआर के प्रोडक्ट में, uh, जिसकी वजह से इनको बूस्ट मिलेगा इनके प्रॉफिट में। और वहीं आपको तो ऑपरेशन लिवरेज का तो पता ही है कि जो इनकी फ्री कैश फ्लो है वो कहीं इनको बेटर दिख रहा है क्योंकि इन्होंने एग्रेसिव कॉस्ट रिडक्शंस की है। तो आप देख सकते हो brokerages CLSA and Citi कितने ज़्यादा पॉजिटिव है with the target of 135 and target of 155। वहीं अगर क्रेडिट स्विस की बात करें तो इन्होंने बोला है कि जो स्टॉक है इसकी अगर आप बाय रेटिंग देखोगे, इन्होंने भी बाय रेटिंग दी है और टारगेट प्राइस का लगभग इन्होंने 113 ही रखा है। इनका एक्सपेक्ट माना है कि जो इनकी अर्निंग पर शेयर है वो लगभग 2021 और 2003 के बीच में लगभग वन टू परसेंट इंक्रीज होने वाली है। और वहीं अगर हिस्टोरिकल डाटा की रेंजेस देखी जाए तो जेएलआर अभी अभी अपने बॉटम पे आ रहा है और ये भी अभी तक इसमें बाय रेटिंग पे ही है। और वहीं अगर मोतीलाल ओसवाल की बात की ब्रोकरेजेस की रिपोर्ट देखें तो इनका मानना है कि जो Gradually reducing in coming quarter. क्या एक्स लॉसेज ये लगातार मतलब कि आगे आने वाले क्वार्टर में इनके लॉसेज हो वो कम होते हुए हमारे को देखने को मिलेंगे और क्वार्टर फोर जो रिजल्ट्स आएंगे फॉर द ईयर 2021 ये कहीं ना कहीं प्रॉफिटेबल में चेंज होने वाले हैं। मतलब इसके बाद के दो क्वार्टर, क्वार्टर टू और क्वार्टर थ्री में इन्होंने नहीं बोला है, पर इन्होंने बोला है कि इनके ग्रेजुअली बहुत ज़्यादा लॉसेज कम होते हुए देखने को मिलेंगे इनके क्वार्टर फोर में। और वहीं इनका मानना ये है कि इनके जो लॉसेज है वो लगभग 8% तक हमारे को कम होते हुए देखने को मिलेंगे, क्योंकि फास्टर रिकवरी इन जेएलआर में देखने को मिल रही है। और वहीं कॉस्ट रिडक्शंस की बात करें तो उसमें भी कंपनी कहीं ना कहीं अच्छा काम करते हुए देखने को मिल रही है। तो ब्रोकरेजेस का अभी मेंटेन किया इसमें buy rating with the target of 127। तो ब्रोकरेजेस के व्यू से अगर हम पॉइंट ऑफ व्यू निकालें कि क्यों इसमें हमारे को तेज़ी देखने को मिली, तो साफ नज़र आ रहा है कि इसकी अर्निंग पर शेयर्स इंक्रीज होने वाली है। और वहीं जो क्वार्टर फोर के नतीजों के लिए कंपनी, अब सभी ब्रोकरेज का मानना है कि ये तब तक प्रॉफिट में आ जाएगी, धीरे धीरे लॉसेस करके प्रॉफिट में आ जाएगी। और वहीं इनके जेएलआर के जो रिकवरीज देखने को मिल रही है, इसमें फास्ट रिकवरीज देखने को मिल रही है। और वहीं कॉस्ट रिडक्शन, सबसे मेन फैक्टर कॉस्ट रिडक्शंस काफ़ी अच्छी कंपनी में ब्रोकरेज व्यूज़ को देखने को मिल रही है। और कैश इनफ्लो लास्ट बात जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यही है अगर ऑपरेशंस अच्छे से चलते रहेंगे। और वहीं आपको पता है कि टाटा मोटर गवर्नमेंट से भी, यूएस के गवर्नमेंट से भी बात कर रही है कि इसमें इनको थोड़ा फंड दिया जाए, जिसकी वजह से ये अपने टाटा मोटर में ऑपरेशंस में इनको कोई दिक्कत नहीं है। अगर वो भी इनकी डील पूरी हो जाती है तो टाटा मोटर उस दिन भी हमारे को इसी तरह रॉकेट बनते हुए देखने को मिलेगा। तो अब आ जाते हैं इसके चार्ट्स पे। तो चार्ट्स पे बड़ा ही स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहा है। जस्ट अब ये आप अपने 200 डेज के ईएमएस के नीचे चल रहा है, बाकी सपोर्ट के ऊपर चल रहा है। मींस ये रिजेक्शन पॉइंट हो सकता है इसके लिए, क्योंकि अभी तक इसने एक भी बारी अपने 200 डेज के ईएमएस को टच नहीं किया है। तो मींस इसका ब्रेकआउट मतलब जो ब्रोकरेजेस 155, 135 के टारगेट्स दे रहे हैं वो हमारे को इसी लेवल जब टूट जाएगा तो इसके बाद हमारे को वो डेफिनेटली अचीव होते हुए देखने को मिल सकती है। तो आपकी नज़र कहाँ रहनी चाहिए, इस लेवल पे 116 75 अगर टूटा और इसके ऊपर शेयर एक दिन भी क्लोज हुआ तो सोचिए इसमें आगे को आग लगने वाली है। और एज ऑफ now हमने देखा था पिछले ट्रेडिंग सेशन में ये पोल था और ये इसके बीच में ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा था। आज इसने इस पे ब्रेकआउट दिया है, पर ब्रेकआउट तो दिया है पर अगला रेजिस्टेंस हमारे को 200 डेज का ईएमए भी भूलना नहीं चाहिए, क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस हर बारी हर किसी शेयर में हमारे को देखने को मिलता है। वहीं अगर हम पाइवट में आए तो पाइवट भी वही लेवल ऑलमोस्ट इंडिकेट करता हुआ नजर आ रहा है जो लगभग 114 के आसपास है, मतलब 114 और 116 के जो ये रेंज है ये इसमें एज ए थोड़ा मतलब कि टफ होगा इसको इसको तोड़ने के लिए, पर जो न्यूज़ आई है ब्रोकरेजेस में कहीं ना कहीं बिल्कुल ही ज़्यादा पॉजिटिव है। अगर ये आसानी से टूटते हुए हमारे को देखने को मिलती है तो आप इसके ब्रोकरेजेस वाले टारगेट्स कहीं ना कहीं हमारे को अचीव होते हुए देखने को मिल सकते हैं। वहीं टाटा मोटर को देखो तो बॉलिंजर बैंड में अपर बैंड के साथ फिर से ये कंटिन्यूस हमारे को होते हुए देखने को मिल सकता है। और वहीं अगर आरएसए की बात करें तो 61 पे आ चुका है, 50 के ऊपर से इसने मूवमेंट लिया था, तो अच्छा खासा स्टेबल अपर मूवमेंट हमारे को देखने को मिल सकती है। और वहीं मैकडी को देखो तो बुलिश क्रॉसओवर बनाता हुआ भी नजर आ रहा है, जो इंडिकेट कर रहा है भैया प्राइस में अब अपर मूवमेंट हमारे को ज़्यादा देखने को मिल सकता है। वहीं अगर आज डिलीवरीज की बात करोगे लगभग तीन बजे तक लगभग इसमें तेईस परसेंट की डिलीवरीज हमारे को देखने को मिली थी और शेयर ने आज लगभग अपना हाई जो 114 की हम लेवल्स की बात कर रहे थे 114 से लेकर 116 का इसमें थोड़ा सेलिंग प्रेशर हमारे को देखने को मिल सकता है। यहाँ थोड़ी रेंज इसको तोड़नी टफ होगी, जैसे ये रेंज ये दो तोड़ेगा तो हमारे को ये डेफिनेटली अपवर्ड मूवमेंट में जाता हुआ देखने को मिलेगा। और जब मैं वीडियो बना रहा हूं तब तक शेयर लगभग 7.36% तक तेज़ रहा है और सेवन पॉइंट सत्तर पैसे ये अपवर्ड मूवमेंट भी दे चुका है। तो कहीं ना कहीं ब्रोकरेजेस इसमें पॉजिटिव है, टारगेट्स भी लंबे दिए हैं और उनके एस्टिमेट्स भी बता दिए उन्होंने कि क्वार्टर फोर तक इसमें बेटर रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे, कैश का कोई कमी नहीं होगा, तो कहीं ना कहीं इस शेयर में भी कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। और दोस्तों वीडियो लगा informative, please support, subscribe the channel, like कीजिए यार, वीडियो को मोटिवेशन मिलता है। कमेंट सेक्शन में अपनी क्वारी रखिए, डेफिनेटली रिप्लाई करूंगा, मेरा जॉब बनता है। And thank you for watching the video.